नमस्कार, SADHNA NEWS के खास कार्यक्रम क्रॉस फायर में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे केंद्रीय मंत्री हरीश रावत जी से। रावत जी, मध्य प्रदेश में ऐसे समय आपको भेजा गया है जब आपके ही दल के लोग जो हैं वो हंगामा मचा रहे हैं, असंतुष्ट हैं टिकट वितरण को लेकर।
देखिए, इस बार मध्य प्रदेश में जनता में अकुलाहट है परिवर्तन की। तो हमारे नेतागण भी दस एक साल से संघर्ष कर रहे हैं। तो हर व्यक्ति ये समझता था कि इस दस साल के संघर्ष के बाद हमें अवसर मिलना चाहिए। तो स्वाभाविक रूप से हमारे वहाँ टिकट की दावेदारियाँ ज़्यादा थी और मैं उसको गलत भी नहीं समझता। जब नहीं मिला तो थोड़ा सा आक्रोश स्वाभाविक है। व्यक्ति को लगता है कि दस साल लगातार मेहनत के बाद मुझे अवसर नहीं मिल पाया। यह अलग बात है कि पार्टी ने उतने ही समकक्ष या उन्हीं जैसे किसी दूसरे साथी को दिया हो, लेकिन पहला साथी ये समझता है कि यार मैं, मुझे क्यों छोड़ दिया गया। और फिर हमारे पास कई सीटों पर नंबर एक भी हमारा है, नंबर दो भी हमारा है, नंबर तीन भी हमारा है। तो ये मैनेजमेंट हमारे लिए बड़ा कठिन काम, अब भी कठिन है, लेकिन ऊपर वाले की कृपा से, हमारे लीडरशिप की मेहरबानी से और स्थानीय हमारे जो नेतागण हैं, जिनमें राष्ट्रीय स्तर के नेतागण भी हैं, सब में एक सेंस ऑफ पर्पस रहा और उन लोगों ने मैनेज किया। तो आज हम कह सकते हैं कि जहां भाजपा में पचास से बड़े, पचास से ज़्यादा बड़े-बड़े बागी हैं, जिनमें एक्स एम पीज, एम एल एज सब हैं, हम अपने लोगों को मैनेज कर पाए हैं। हमारे पास अठारह एक के करीब अभी भी फील्ड में हैं हमारे सहयोगी जो पुराने, और उनमें से भी चार छः ने इच्छा प्रकट की है कि वो अपने साथियों से परामर्श करके अपना नाम वापस ले लेंगे। तो मैं ये कह सकता हूँ कि बाय एंड लार्ज नाराज़गी को सबसाइड करने में या उसको, उससे होने वाले नुकसान को सीमित करने में हम सफल रहे हैं।
ये भी कहा जा रहा था कि महिलाओं को इस बार कुछ ज़्यादा सीटें मिलेंगी और ऐसा हो नहीं पाया। जो आपकी आ, महिला विंग की अध्यक्ष हो या बाकी की अन्य महिलाएं हों जो लंबे समय से काम कर रही हैं फील्ड में, उन लोगों को भी टिकट नहीं दिए गए।
देखिए, ये सब लोग हैं, बहुत अच्छा काम करने वाली महिलाएं हैं। यहीं पर एक आभा सिंह जी हैं, वो पहले चुनाव लड़ी थी लेकिन नहीं दिया, लेकिन फिर से पार्टी के लिए चुनाव प्रचार में लगी हैं। हमारे पास बहुत अच्छी यहाँ पर महिलाएं काम करने वाली थी। मैं भी मानता हूँ इस बात को कि इलेक्टोरल कंपल्सन ने, चुनावी कंपल्सन ने हमारी ऐसी करीब आधा दर्जन महिलाएँ जो जिनको हमको टिकट देना चाहिए था हम नहीं दे पाए। और मैंने उन बहनों से संपर्क किया है और उनसे कहा है कि पार्टी जो है कहीं न कहीं आप लाइए सत्ता में, आपका ध्यान रखेगी। और हमारे सामने अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं आगे जो हम क्रिएट करने जा रहे हैं। हम विधान परिषद क्रिएट करेंगे, हम लोग सत्ता में आएँगे तो चेयरमैन इत्यादि के जो ये इस तरीके के दायित्व हैं वो भी आगे हैं। संगठन में हम बहुत सारे लोगों का समावेश कर रहे हैं और हमने ये तय किया है बैठ करके कि एक व्यक्ति के बाद एक पद रहेगा। जो एमएलए है फिर वो ये नहीं कहेगा कि साहब मैं पार्टी का महामंत्री भी हो जाऊँ, उपाध्यक्ष भी हो जाऊँ। तो ये इस तरीके से जो चेयरमैन बन जाएँगे तो वो अध्यक्ष यदि संगठन में हैं जो आज काम कर रहे हैं तो सत्ता सरकार आने के बाद चेयरमैन के बाद वो अपने स्थान को दूसरे साथियों को देंगे। तो इस तरीके से हम बाय एंड लार्ज ये जो दस साल के और उससे पहले के हमारे सहयोगी हैं, संघर्ष के साथी हैं, उन सब लोगों को समायोजित कर पाएँगे। और उसके लिए मैंने मोहन प्रकाश जी के साथ बैठ करके एक योजना बना ली है।
ये भी कहा जा रहा है कि जब इस बार जो टिकट वितरण हुआ उसमें कुछ लोगों ने हाई कमान के जो आदेश थी उनकी अवहेलना की है।
देखिए, ये मुद्दा उठा है, आज के दिन हमारे सामने हमारी प्राथमिकता नहीं है। अब इस समय तो प्राथमिकता है चुनाव जिताना है, जिसके बाद हमारा सिंबल है या जिसको हमने पार्टी उम्मीदवार घोषित किया है, और मेरा काम यहीं से स्टार्ट होता है। तो इसलिए पीछे क्या है ये मेरे जानने की चीज़ नहीं है, श्री मोहन प्रकाश देखेंगे। लेकिन बाय एंड लार्ज जो टिकट दिए गए हैं वो ठीक दिए गए हैं, समन्वय किया गया है। अब इतनी बड़ी विधानसभा में दो चार दस जगह यदि शिकायत न रहे तो फिर, फिर तो पार्टी क्या है, फिर तो वाइब्रेंट पार्टी नहीं है।
ये भी कहा ये भी कहा जा रहा है कि प्रेमचंद गुड्डू जो आपके सांसद हैं, बड़े नेता हैं, उन्होंने धोखेबाजी करके अपने पुत्र का नाम उसमें भर लिया। खुद कांतिलाल भूरिया जी उसकी जाँच करा रहे हैं।
अब मैं इसको दूसरे तरीके से भी देखता हूँ, क्योंकि एक अनिच्छुक आदमी को हमको टिकट देना पड़ा था, क्योंकि जो इच्छुक व्यक्ति था वो आ नहीं पा रहा था और अनिच्छुक व्यक्ति को लड़ाना पड़ रहा था। तो वो कम से कम वैकल्पिक उम्मीदवार भरा होने के कारण श्री प्रेमचंद गुड्डू का लड़का लड़ पाया।
नहीं, पर यहाँ से तो भर के नहीं गया था वो नाम।
नहीं, वो नाम घर के गया नहीं गया। कभी कभी जिसको कहते हैं ना बून इन डिस्गाइज है, ये मैं इस रूप में देखता हूँ इसको कि भाई जैसा भी हुआ उसमें भी एक अच्छी स्थिति बन गई, कम से कम हमारे पास एक उम्मीदवार तो है पार्टी का। और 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 अच्छी बात अच्छी बात यह है कि अब चुनौती प्रेमचंद गुड्डू के ऊपर है कि आप उनको जिता करके लाइए, वो लगाएँगे पूरी शक्ति।
पर इससे पार्टी के ही कुछ कार्यकर्ता नहीं, पर यह भी कहा जा रहा है कि इससे हाई कमान की जो एक साख है, प्रदेश नेतृत्व की जो साख है, वो भी दाव पे लग गई। और ये कहा जा रहा है कि साहब भविष्य में एक ये राह खुल गई है कि ऐसे आदमी के लिए टिकट की पैरवी करो जो बाद में आपको बेच दे टिकट या अपना नाम बदल के आपका नाम जो चाहते चाहते हैं उनका नाम डलवा दे।
ये कांग्रेस पार्टी है, ये बड़े बड़ों को जब चांटा लगाती है तो किसी को उस चांटे का एहसास उसी समय हो जाता है जो मुझ जैसे लोग हैं। और कई लोग जो है जो जिनको एहसास नहीं हो पाता है तो उनको दो चार साल बाद समझ में आती है कि कैसा चांटा लगा, झन्नाटेदार लगा है या या जोर का झटका हल्के से लगा।
मतलब झटका लगेगा अभी नहीं, थोड़ी देर बाद।
आप देखो, हम में से कोई भी व्यक्ति गलती करता है तो उसको उसका परिणाम भुगतना पड़ता है।
मतलब हाई कमान तक ये बात पहुँची है,
ये इस समय एक ऑब्जर्वर का कथन नहीं है, क्योंकि मेरा कथन चेतावनी भी माना जा सकता है। मैं कोई चेतावनी नहीं दे रहा हूँ। मैंने कहा कि मेरा काम तो वहाँ से स्टार्ट होता है जहाँ पर नामांकन वैध हो गया। हाँ, और मेरे लिए वो एक उम्मीदवार हैं और उतने ही महत्वपूर्ण उम्मीदवार हैं जितना जितने महत्वपूर्ण उम्मीदवार मेरे लिए श्री सुरेश पचौरी या दूसरे हमारे सहयोगी हैं। मगर जो मैंने कहा कि भाई कब चांटा लगा,
ये आगे चल के पता चलेगा।
कुछ को जल्दी मालूम होता है, किसी को देर में मालूम होता है, लेकिन कांग्रेस का चांटा लगता जरूर है जो गलती करेगा। तो मैंने अपनी बीती अपनी अपने अनुभव से बताया।
कई कांग्रेसी जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वो कांग्रेस छोड़ के दूसरे दलों में जा रहे हैं।
किसने कह दिया?
अब उदय प्रताप जी की बात कर लें या इससे पहले मानवेंद्र जी की बात कर लें,
उदय उदय इत्यादि जो है वो भ्रम में चले गए। हाँ, पछता रहा होगा। हाँ,
नहीं, पर पिछले छह महीने से ऐसा हो रहा है मध्य प्रदेश।
मुझे पहले बता दिया होता, पंद्रह मिनट पहले भी बता दिया होता। हाँ, मैं समझाता उस बेवकूफ़ को कि क्यों ऐसी गलती कर रहा है। अरे उसी को तो पार्लियामेंट लड़ाने के लिए सुरेश पचौरी को एमएलए का टिकट थमाया गया, तुम जाओ एमएलए का लड़ो। उसको पार्लियामेंट का लड़ना ही लड़ना था। उसको किसी ने समझा दिया कि तो सुरेश पचौरी तो इतने ताकतवर हैं, आप तो उसको पार्लियामेंट का नहीं मिलेगा। अब वो उस भ्रम में कुछ गलती कर बैठा है, आप पछताएगा। चार छः महीने ये भी जाएँगे, आगे भी भाजपा कुछ दे नहीं पाएगी। अच्छा लड़का है, अच्छा व्यक्ति है, अच्छा, और मगर यदि वो अपनी गलती को समझ जाए तो मुझे बेहद खुशी होगी। मैं मैं तो उसको अपने छोटे भाई की तरीके से मानता हूँ।
पिछले छः एक महीने से ये निरंतर एक क्रम सा चल रहा है कि जो आपके कद्दावर नेता हैं वो धीरे धीरे बीजेपी में जा रहे हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा में उपनेता थे जो आपके राकेश चौधरी जी, वो भी बीजेपी में चले गए।
महाराज, हम तो इनके बड़े बड़े नामों को ले लें कांग्रेस में, लेकिन क्या करें, ये जिस संस्कृति से हैं उस संस्कृति से पल्ला छुटाते बड़ा टाइम लगता है, तो हम लेना नहीं चाहते हैं। अच्छा, भाजपा का हाल यह है कि उनको जो है हमारे घर का यदि मलबा भी है तो उनको वो मकान लगता है। अब वो क्योंकि उनके वो उनका अपना देखने का वो है तो ऐसा कहीं कुछ नहीं है।
कांग्रेस में एक बात और सामने उभर कर आती है कि एक नई परंपरा शुरू की है राहुल जी ने कि निचले स्तर का कार्यकर्ता उभर कर आए और सक्रिय लोग जो हैं राजनीति में या फील्ड में उनको मौका मिलना चाहिए।
देखिए, इसके लिए मैं उनको सैल्यूट करना चाहता हूँ। बल्कि ये आ, संजय जी ने शुरू किया था और राजीव गांधी जी ने इसको बड़ी शिद्दत से बढ़ाया था। आप देखिए तो यदि मध्य प्रदेश से कमलनाथ जी उभरे युवा नेता के रूप में या दिग्विजय सिंह जी उभरे तो सुरेश पचौरी भी उभरे और सुरेंद्र सिंह भी उभरे और भी दूसरे लोग उभरे। ये सब हम जैसे सामान्य परिवारों के लोग थे। अब हम लोग सामान्यतः पार्लियामेंट की बात सोच ही नहीं सकते थे, लेकिन उस परिवार ने ये सोच करके नहीं, सब सब तरीके के लोग आने चाहिए पर सोशल स्टेटा के लोग हम लोगों को आगे बढ़ाया। और राहुल जी बहुत साइंटिफिक तरीके से इस काम को अंजाम दे रहे हैं। कांग्रेस के लिए आगे दस साल के बाद एक ऐसी फॉर्मिडेबल सेकंड लाइन लीडरशिप की तैयार हो जाएगी कि वो हमको अगले तीस साल तक सत्ता में रखने का काम करेगी। सिर्फ पीरियड हमारे पास क्रिटिकल है ये एक दो साल का। इस पीरियड में यदि हम कांग्रेस के जो सयानी पीढ़ी के लोग हैं, अब हम भी सयानी जो पचास पचपन से ऊपर के लोग हैं, यदि हम में सेंस ऑफ पर्पज हो, हम ये समझें कि नहीं आज अपने जीवन के समस्त अनुभवों के साथ हमको कांग्रेस को सत्ता में वापस लाना है 2014 में, तो आप ये समझिए फिर बीजेपी हैज़ नो फ्यूचर। अगले पाँच दस साल के बाद आप देखेंगे कि जैसे जनसंघ नहीं रहा वैसे ही भाजपा के बजाय कोई और दूसरी पार्टी हो।
नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि केंद्र अगर पैसा दे रहा है तो वो, उन्होंने अभी सीधे सीधे राहुल गांधी जी पे भी कटाक्ष किया कि वो अपने मामा के घर से तो नहीं लाए। ये वाक्य और ये जो कटाक्ष,
मैं नरेंद्र मोदी से बात पूछना चाहता हूँ, यदि कोई जिला प्रमुख मेहसाणा, जिला प्रमुख जामनगर, जिला प्रमुख वडोदरा, जिला प्रमुख सूरत या जामनगर मोदी से कहते हैं कि तुम अपने घर का थोड़ी लाए हो, तुमने हमारे का हमारे ज़िले में जो काम किया है वो तुम तुम कहीं अपने मामा ससुराल तो उनकी है नहीं, मामा के वहाँ से तुम नहीं लाए करके, तो तो क्या ये उचित होगा? अरे जो जिस मुखिया होता है, जो जो वित्तीय प्रबंधन देख रहा है, केंद्र सरकार वित्तीय प्रबंधन देख रही है। यदि केंद्र सरकार नई योजनाएं बनाती है और उन योजनाओं के लिए फंड उपलब्ध करवाती है तो केंद्र सरकार को उसका श्रेय दिया जाना चाहिए। और मैं नरेंद्र मोदी जी को ये याद दिलाना चाहता हूँ कि गुजरात से लेकर के मध्य प्रदेश तक, हरियाणा से लेकर के केरल तक, जहाँ तक भी चले जाइए, जितनी स्कीमें हैं अधिकांश, जिनके कारण आज राज्यों में कामों की चहल पहल दिखाई दे रही है, योजनाएँ हो रही हैं, गरीबों के लिए काम हो रहे हैं, किसानों के लिए हो रहे हैं, ये सारी योजनाएँ केंद्र वित्त पोषित हैं। मनमोहन सिंह जी को ये श्रेय जाता है कि उन्होंने अपने 10 साल के कार्यक्रम, कार्यकाल के अंदर राज्यों को परिवर्तन का माध्यम माना। इसलिए जो स्टेट सेक्टर एलोकेशन था उसको उन्होंने लगभग लगभग सवैया कर दिया, जोड़ा कर दिया। और उधर उन्होंने जो केंद्र प्रायोजित योजनाएँ थी उनके अंदर बहुत बड़ी मात्रा में फंडिंग कर दी। जैसे अब एनएचएम, एनआरएचएम में हमने शुरू किया और एनएचएम में एनआरएचएम से दुगना हो रहा है, पैसा आ रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में एनडीए के समय में हमारे जीडीपी का केवल केवल डेढ़ प्रतिशत था। अब डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उसको बढ़ा करके साढ़े चार प्रतिशत कर दिया। अब पैसा तो राज्यों में आ रहा है, हाई स्कूल नए खुल रहे हैं, इंटर कॉलेज खुल रहे हैं, कक्षाएँ कक्षा कक्ष बढ़ रहे हैं, बालिका विद्यालय बढ़ रहे हैं, छात्रवृत्तियाँ बढ़ रही हैं, दूसरे काम बढ़ रहे हैं। तो तो यदि डॉक्टर मनमोहन सिंह कहते हैं कि मैंने राज्यों को शिक्षा के मद में ज़्यादा पैसा दिया है, मैंने स्वास्थ्य के मद में ज़्यादा पैसा दिया है, मैंने सोशल स्कीम्स के लिए ज़्यादा पैसा दिया है, मैंने सिंचाई क्षमता बढ़ाने के लिए ज़्यादा पैसा दिया है, मैंने राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में बागवानी विकास मिशन के अंदर ज़्यादा पैसा दिया है, तो भाई इसमें कटाक्ष की क्या बात है।
यहाँ एक बात और उठती है कि मोदी जी की और राहुल जी की तुलना होती है।
मैं मोदी जी को एक सलाह देना चाहूँगा कि आप ख्वाब बड़ा देख रहे हो, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लोकतंत्र के अंदर अच्छी बात है, आप एक प्रतिद्वंदिता भी दे रहे हो, लेकिन जरा शालीनता का पुट रखो। केंद्र में कोई भी सरकार आएगी, उस सरकार को यह हक है कि हम पैसा दे रहे हैं, उसका सदुपयोग करिए कहने का। और यदि ये ये बात कांग्रेस कह रही है या मनमोहन सिंह जी कह रहे हैं, तो इस पर कटाक्ष करने के बजाय उनको ये कहना चाहिए था कि वो इससे क्या ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। यदि नरेंद्र मोदी यदि नरेंद्र मोदी ये कहे कि छत्तीसगढ़ को इतना मिला है, मैं सत्ता में आऊँगा तो मैं इतना दूंगा, हुँ?
राहुल गांधी जी ने जी।
इसको बढ़ा करके इतना कर दूंगा, तो तो बात समझ में आती है। यदि वो ये कहें कि डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के टाइम में केवल जीडीपी का 4.6 परसेंट शिक्षा पर व्यय हो रहा है, छत्तीसगढ़ वासियों मैं सत्ता में आऊँगा तो 10 परसेंट कर दूंगा। बल्कि उन्होंने चीन का उदाहरण दे करके कहा है कि 20 परसेंट खर्च करता है, जबकि हकीकत यह है चीन 3.79 परसेंट खर्च करता है। लेकिन वो कहते कि मैं मैं आऊँगा तो शिक्षा में मैं पंद्रह प्रतिशत खर्च कर दूँगा। अब आप जो है ताली बजाने के लिए डायलॉग, जावेद अख्तर तो आप हो सकते हैं, एक जा, जावेद अख्तर के कंपिटिटर हो सकते हैं डायलॉगबाजी के अंदर, लेकिन डायलॉग से देश की तकदीर नहीं लिखी जाती है, देश के विकास का खाका नहीं बनाया जाता था। इस बात को नरेंद्र जी को समझना चाहिए।
राहुल गांधी जी ने दागी सांसदों के मुद्दे पर या जो दागी जनप्रतिनिधि हैं उनके मुद्दे पर एक ऑर्डिनेंस जो कैबिनेट ने पारित किया उसको कहा कि इसको फाड़कर फेंक देना चाहिए, ये नॉनसेंस है। इसको आप किस तरह से देखते हैं?
भाई जवान जवानों की तरीके से काम करेगा ना। अब जब मैं 1980 में आया था तो जवान था, 26 साल में आ गया था, तो 28-29 साल का था उस समय। पार्लियामेंट में एक बिल आया, मुझको वो पसंद नहीं आया, मैंने पार्लियामेंट में बोलते हुए कह दिया कि मैं ये बिल फाड़ देने के काबिल है। रूलिंग पार्टी का मेंबर था, मंत्री ने सोनिया इंदिरा जी से शिकायत की, इंदिरा जी ने मुझे बुलाया, क्या क्यों हरीश, क्यों कहा, क्या क्या तकलीफ है? मैंने कहा इसमें ये ये तकलीफ है। मंत्री जी कुछ कहने लगे कि साहब ये रूलिंग पार्टी के मेंबर है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। मैंने कहा रूलिंग पार्टी का मेंबर है लेकिन नौजवान भी तो है। हाँ, यदि वो, वो गुस्से से नहीं, नौजवान गुस्से से नहीं कहेगा या नौजवान किसी चीज़ को फोर्सफुली नहीं कहेगा तो कौन कहेगा? तो राहुल गांधी जी ने देश की जवानी किस तरीके से बेताब है आप चीज़ों को बदलने के लिए, उसका एक नमूना पेश किया है। और मोदी जी से लेकर के सब जो विवेकशील लोग हैं उनको उसकी तारीफ करनी चाहिए। एक आ, सुप्रीम कोर्ट की सिटिंग जज ने कहा कि मैं उस नौजवान को thanks करना चाहता हूँ कि एक गलत कानून जो बनने जा रहा था उस नौजवान की तड़फ ने उस कानून को, गलत कानून को बनने से रोक दिया।
मध्य प्रदेश के संदर्भ में बात करें, आपका पार्टी का घोषणा पत्र आया है, उसमें कई चीज़ें मुफ्त देने की बात की गई है। राशन की बात कर लें, बच्चों को स्कूटी की बात कर लें, इस तरीके के लैपटॉप की बात कर लें, ये जो मुफ्त की चीज़ें आती हैं, आपको नहीं लगता कि ये पूरा भार जो है वो पूरी एक अर्थव्यवस्था को चरमरा देता है?
देखिए, इस समय एक राष्ट्रीय बहस की जरूरत है कि राज्य उन्हीं विषयों पर मुफ्त देने की बात करें जो उनके वित्तीय, पूर्णतः उनके वित्तीय प्रबंधन की है। अब इस समय है ये छत्तीसगढ़ अपनी इतनी बड़ी पीठ ठोक रहा है कि हम तो सस्ता गेहूँ चावल दे रहे हैं। उन्होंने एक रुपये में कब आए? जब केंद्र में हमने कहा कि हम फूड सिक्योरिटी का कानून ला रहे हैं तो रमन सिंह जी ने जल्दबाजी में कि कहीं इसका फायदा न हो अपने वहाँ इंट्रोड्यूस कर दिया। जबकि हकीकत यह है कि राज्यों ने अपनी वित्तीय स्थिति को देख करके ये काम करने चाहिए। मैं मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ कि सकल अर्थव्यवस्था के संचालन में बहुत विवेक के साथ हमको चलने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे सामने अब जो आगे बढ़ने का रास्ता है वो बड़ा स्टीफ है, बड़ा तेज़ ऊंचा ढलान वाला है। तो उसमें यदि बढ़ना है तो हमको वित्तीय अनुशासन सीखना पड़ेगा। मगर आज राज्य कर रहे हैं और मध्य प्रदेश कांग्रेस की लीडरशिप ने बहुत डेलिब्रेशन के बाद कि क्या हम इतना निकाल सकते हैं, मैंने देखा है जो उन्होंने मैनिफेस्टो बनाया है वो बहुत वैज्ञानिक तरीके से बनाया गया मैनिफेस्टो है और बड़ा आकलन के साथ उसको बनाने का काम किया है। इसलिए मैं मध्य प्रदेश कांग्रेस को तो बधाई देना चाहता हूँ, लेकिन राष्ट्रीय संदर्भ में मैं ये कहना चाहता हूँ कि देश की पार्लियामेंट को एक बार इस गंभीर विषय पर अध्योपरांत चिंतन करना चाहिए और एक आ, इसका सॉल्यूशन लेकर के सामने आना।
मध्य प्रदेश के संदर्भ में ही अगर हम बात करते हैं तो आपको क्या लगता है कितनी सीटें कांग्रेस इस बार जीतने वाली है?
हम बहुमत लाएंगे। हाँ, साफ साफ तौर पर देखिए, यदि हमने ठीक तरीके से लास्ट तक ठीक मैनेज कर दिया तो कंफर्टेबल लाएंगे, और यदि कुछ जोड़ गणित गणित धागा में कमजोरी रहेगी, क्योंकि मुझे बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है कि भाजपा के कई रेबल स्ट्रांग पोजीशन में हैं और हमारे भी मुझे लगता है एक दो रेबल शायद रह जाएंगे और वो जीतने की पोजीशन में होंगे।
क्या वजह है, इतना कॉन्फिडेंस क्यों है?
तो यदि हम ठीक वित्त प्रबंधन करते हैं तो हमें बहुत अच्छी स्थिति रहने वाली है, जहां हम अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहे हैं। और थोड़ा सा हर किसी ने अपने तरीके से काम चोरी कर दी है, थोड़ा जोर लगाने में कमजोरी कर दी, तो फिर हमको दो एक इधर उधर से लेने पड़ेंगे। लेकिन सरकार हर हालत में भाजपा से हम छीन लेंगे।
उत्तराखंड से चूंकि आप बिलोंग करते हैं, एक लंबे समय से आपने वहाँ की राजनीति की है। हाल ही में एक प्राकृतिक आपदा हुई, लोगों ने ये कहा कि एक राजनीतिक का होना मुख्यमंत्री पद पे जरूरी है। बहुगुणा जी की जिस तरह आलोचना हुई, जो उनका प्रबंधन था, आप क्या मानते हैं इसको लेकर?
अचानक आई और बड़े पैमाने पर आई, तो थोड़ा सा सख्ते में तो आ ही गए, हम सभी आ गए। उसमें केवल विजय बहुगुणा जी पर प्रश्न उठाना ठीक नहीं है, और फिर भी कोशिश हुई कि स्थिति को सुधारे और स्थिति सुधारी है। और मैं समझता हूँ कि विजय बहुगुणा जी के सामने अब आज सबसे बड़ा सवाल है, देश भी दुनिया भी बड़ी मदद कर रही है, वो कैसे प्लान करते हैं रिकंस्ट्रक्शन ऑफ उत्तराखंड और रिहेबिलिटेशन ऑफ जो विक्टिम्स हैं, अफेक्टेड फैमिलीज हैं, उनका जो है, और इसको ये ज़रूर गौर से लोग देखेंगे और इसी में हमारी सबकी सफलता है कि वो ठीक तरीके से इस काम को कर पाए। इसलिए हम सब लोग मिलजुल करके इस मामले में लगे हैं, सहयोग देने में लगे हुए हैं।
केंद्रीय स्तर की बात करते हैं, केंद्रीय राजनीति की बात करते हैं। अब जो आने वाले लोकसभा चुनाव हैं, आपको क्या लगता है कि कांग्रेस जो एक ज़मीन तैयार कर रही है उसमें कई तरीके की खामियाँ नज़र आती हैं कि महँगाई एक बड़ा मुद्दा उभर रहा है, कि साहब अर्थव्यवस्था को लेकर सवाल उठ रहे हैं, अमेरिका का खुद कमज़ोर हो रहा है पर उसका डॉलर यहाँ बढ़ता चला जा रहा है, ये सारे जो सवाल उठ रहे हैं वो कहाँ?
महाराज, यदि ये महँगाई कंट्रोल में आ गई होती तो न टू जी होता, न कोयला होता और न ये पार्लियामेंट जो नहीं चलने दी जा रही है ये ऐसा कर पाते। महँगाई ने थोड़ा हमारा इक्वेशन गड़बड़ा दिया ही और बड़े बुरे टाइम पर इसने हमारा इक्वेशन गड़बड़ाया। पिछले डेढ़ एक साल से स्थितियाँ थोड़ी सी कठिन हो गई है और ऐसा नहीं है कि हम नहीं समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, इसीलिए तो इतना बड़ा अन्न सुरक्षा का कानून लेकर के आए हैं और बयासी करोड़ लोगों के लिए, कोई ऐसा नहीं है कि कोई दो चार पाँच करोड़ का मामला हो, बयासी करोड़, जरा अंदाज लगाइए। यदि आप अमेरिका में और यूरोप में इस संख्या को बताएँगे तो उनके दिमाग फट जाएँगे, वो कहेंगे अच्छा बयासी करोड़ लोगों को भारत अन्न सुरक्षा दे रहा है। तो मतलब ये हमारे इस कॉन्फिडेंस को भी बताता है कि देश के रूप में हम बहुत बड़े फैसले करने के लिए भी सक्षम हैं। अब हमारे सामने कठिनाई क्या आ गई इस समय, एक तरफ यूरोप की अर्थव्यवस्था बर्बाद हो गई, अमेरिका और जी ट्वेंटी ब्लॉक में अर्थव्यवस्था में बहुत ज़बरदस्त स्लो डाउन आया। यही लोग थे जो हमारा रॉ मटेरियल से लेकर के हमारे हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट, दूसरे तीसरे सब चीज़ों को खरीदते थे। वहाँ से हम पैसा कमा करके लाते थे, जिससे जिससे हमारा खजाना भरता था और उसको खर्च करते थे हम पेट्रोल, डीजल आदि खरीदने में। अब 2004 से पता नहीं किस मुहूर्त में हमने शपथ ली उस समय, या देश वालों ने हमको चुना कि तब से तेल के दाम नीचे होने को है ही नहीं। 2004 में 35 डॉलर प्रति बैरल था और आज जो है 135 तक भी पहुंच गया एक बार डॉलर। वो तो सीरिया की क्राइसिस होती तो शायद 150 डॉलर प्रति बैरल पहुंच जाता और खरीदने वाले ज़्यादा हो गए। आप दिल्ली में ही देखिए, इन चार दस सालों के अंदर कारों की संख्या चार गुना बढ़ी है, चार गुना।
मतलब हिंदुस्तान के अंदर इस समय मोबाइल क्या कहते हैं उसको, ऑटोमोबाइल क्रांति आ गई है, कार क्रांति जिसको कह सकते हैं, मोटरसाइकिल क्रांति कह सकते हैं।
ऑटोमोबाइल, हाँ,
आप गाँव के सड़कों में भी निकल जाइए तो आपको कारें और मोटरसाइकिलों का कारवां नजर आएंगे जो है। तो ये जो समृद्धि आई उसकी वजह से ग्रामीण से लेकर के शहरी क्षेत्रों के अंदर व्यापक पैमाने पर जो है ऑटोमोबाइल यूनिट्स के यूजर्स निकल करके आए, तो तेल की खपत बढ़ गई, डीजल पेट्रोल आदि की, और वहाँ खरीद, जहाँ से खरीदना है वहाँ से महंगा खरीदना है। अब उसको बैलेंस करने के लिए हमारे लिए पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाने ज़रूरी हो गए, गैस के दाम बढ़ाने ज़रूरी हो गए, और उसका कास्केडिंग इफेक्ट पड़ा खाने की चीज़ों पर और दूसरी चीज़ों पर जो है। अब मुश्किल ये है कि यदि हम खजाने को खाली करते हैं, हमारे पास विदेशी मुद्रा है इतनी कि हम अगले कुछ सालों तक तेल खरीद के लाए, लेकिन जब विदेशी मुद्रा खर्च कर देंगे तो देश की जो भ्रम है, देश के विषय में जो बाहर एक हमारा ऑरा है वो घट जाएगा, परसेप्शन घट जाएगा, इन्वेस्टर नहीं आएंगे हमारे पास।
परसेप्शन।
तो हमको विदेशी मुद्रा का भंडार भी बना करके रखना है। दूसरी तरफ हमको जो हमारी अर्थव्यवस्था की आवश्यकता है तेल आदि की, उसको भी पूरा करने का काम करना है। तेल कंपनियों को बचाना है, यदि मान लिया उनको घाटे में डालेंगे तो वो तेल कंपनियां दिवालिया हो जाएंगी, फिर दूसरी बार थोड़ी आईओसी खड़ी की जा सकती है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम खड़ी की जा सकती
सुना ये भी जा रहा है कि अब आने वाले दिनों में आप मोबाइल भी फ्री बांटने वाले हैं।
है। हमने बड़े सोच समझ के किया है काम। टू जी ये जिसको स्कैम कह दिया सीएजी महोदय ने, वो एक पॉलिसी निर्णय था। यदि स्कैम होगा तो किसी का आगे पीछे कर दिया होगा, वो लाइसेंस देने में कुछ किसी ने गड़बड़ की है, जो गड़बड़ की है उसको लगाओ हाथ खड़ी, हम क्या कहें, हम थोड़ी रोक रहे हैं। लेकिन टू जी एक जो निर्णय था, पहले आओ पहले पाओ का, वो एक सुविचारित निर्णय था, बजाय जो है ऑक्शन के, क्योंकि हम ये चाहते थे मोबाइल यूजर की संख्या बढ़े। हमारी इसी पॉलिसी का परिणाम है कि चीन से ज़्यादा मोबाइल यूजर हिंदुस्तान में है और दुनिया की सबसे सस्ती कॉल दर हिंदुस्तान में है। एक मोबाइल क्रांति आई हिंदुस्तान के अंदर, जिसको कह सकते हैं एम्पावरमेंट, सूचना का एम्पावरमेंट जिसको कहते हैं। एक तो सूचना लेने का अधिकार है, ये ये सूचना सम, संप्रेषण का अधिकार लोगों को मिला।
संवाहन का
एक मेरे घर में जो झाड़ू पोछे वाली मेरी बहन आती है, उस उसके उसके बाद दो मोबाइल है, एक उसने अपने पति के लिए रखा है, एक जो है जो बाहर से और काम करने वाले होते हैं ना, जिनके वहाँ और जाती है, उनको बताने के लिए रखा है। तो ये क्रांति आई देश के अंदर जो है। हुआ क्या, ये टू जी के स्कैम जिसको कह दिया और हल्ला गुल्ला मचा दिया, उसके कारण जो सूचना क्रांति के क्षेत्र में हमारी प्रगति थी वो बाधित हो गई, वो बाधित हो गई। आज फिर से हमको जो है इस इंडस्ट्री को बूस्टअप देना है। तो उसलिए हमने कहा कि जितने रह गए हैं, अब नब्बे करोड़ से ज़्यादा लोगों के पास तो है ही है ना।
हाँ तो बाकी के लोगों को और फ्री दे दिया जाएगा।
हमने कहा भाई बहती गंगा है, उसमें थोड़ा सा हम भी पुण्य कमा लें।
बिल्कुल। तो ये थे हरीश रावत जी, विस्तार से हमने उनसे चर्चा की और उन्होंने बड़ी बेबाकी से जवाब भी दिए। क्रॉस फायर में आज इतना ही। अगली बार किसी नई शख्सियत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।